लड़की के सामने सक्त लड़का बन कर रहने में ये फायदा है लड़की को ये पता होगा तुम दूसरे लड़कों जैसे उसके आगे पीछे नहीं गोमोगे उसे परिशान नहीं करोगे तुम लड़की के नजर में दूसरे लड़कों से अलग हो जाते हो जैसे कि हम जानते हैं लड़किया अलग लड़कों को पसंद करती है लड़की का भरसा आप अपने आप जीत लेते हो और लड़की आपको अपने सारे सिग्रट बदा भी जले आती है आप लड़की के बेस्ट बन जाते हैं तुम आसानी से उन लड़कों के बारे में जान जाते हो, जो उस लड़की के पीछे है, लड़की उन लड़कों के बारे में क्या सोचती है, उसे कैसे लड़की पसंद है, कैसे लड़कों से वो नफरत करती है, तुम ये भी जान लेते हो, तुम कभी भी कोई भी कहानी बना क लड़की को किसी भी लड़की से नफरत करा सकते हैं लड़की तुम्हारे साथ बहुत अच्छी दोस्ती निभाएगी क्योंकि तुम उसे प्रोडेक्शन दे रहे हो वो भी बिना किसी तुम्हारे फायदे के आप उसका एडवंटेज भी ले रहे हो तुम भी लड़की आपसे नाराज नहीं होगी क्योंकि आप उसके दिल में भुरा सा कायम कर चुके हो हो सकता है लड़की तुम्हें छेडना शुरू कर दे क्योंकि तुम हुआ अपनी तरब से लड़की को इस्पेशल फेल नहीं करवा रहे हो ना ही तुम लड़की को special appearance दे रहे हो जब आप दोनों में अच्छी दोस्ती हो जाए जब आप लड़की के वारे में सब कुछ जान चुके हो उसका mood, उसका behave, उसका पसंद, ना पसंद तब जाकर तुम अपने propose की तयारी कर सकते हो अब आप लड़की को पठाने की तयारी कर सकते हो लड़की से प्यार भरी बाते कर सकते हो लड़की के तारीव कर सकते हो लेकिन ये भी तुम्हें फिलाल friendship के दायरे में रायकर करना होगा लड़की को हसाओ, उसों घुमाने ले जाओ, उसे enjoy कराओ वो सब करो जो एक boyfriend करता है अब देखो, लड़की को भी अच्छा लगेगा जो लड़का दूसरे लगों से बात नहीं करता लड़कियों के आगे पीछे नहीं खुनता वो मुझे special feel करा रहा है मैं कितने खुप सुरत हो जो किसी के सामने नहीं पिगला वो मेरे सामने पिगल गया पूरे खेल में तुम्हें कुछ नहीं करना होगा लड़की अपने आप तुम्हारी दिवारी हो जाएगी अगर लड़की कभी तुम से पूछे तो ऐसे क्यों हो तो बताना मैं एक लड़की से बहुत प्यार करता था वो मेरा बहुत ख्याल रखती थी बहुत प्यार करती थी बहुत अच्छे लड़की थी उसके जाने के बाद मुझे कोई दूसरी लड़की पसंद नहीं आई उसके जैसे दूसरी कोई लड़की नहीं है दुनिया में उसकी बहुत ही कुछा लड़ती मेरे जिन्दग में कभी कोई दूसरी लड़की नहीं आएगी तुम्हारे मुझसे ऐसी बाते सुनकर लड़की सोचीगी अरे यार कितना अच्छा लड़का है जो उसे छोड़कर चेलेगे उसे भी बुरा नहीं बोर रहा confidence तो तुम पहले ही बना चुके हो कि तुम चालो लड़के नहीं हो जिससे प्यार करते हो बस उसी के साथ ही होते हो दूसरी लड़की के तरब तो तुम देखते ही नहीं लड़की सोचीगी ये मेरा हुआ तो ये मेरा ही रहेगा ये मुझसे सचा प्यार करेगा लड़की को जलन भी होगी कि तुम उसके सामने किसी दूसरी लड़की की तारीफ कर रहे हो वो तुम्हारे सामने उस लड़की से बहतर बनने के चक्कर में तुम्हारी गल्वर बन जाएगी इस situation के बाद लड़की बिना किसी result से तुमसे नाराज हो जाएगी और तुमसे दूर हो जाएगी ये तुम्हारा last test है वो तुमसे दूर रहकर ये देखना साहती है कि कही तुम जूट तो नहीं बोल रहे हो कही तुम उसे impress करने के लिए कोई गेम तो नहीं खेल रहे हो तुमने अभी तक जो image बनाया है क्या वो तुम्हारा सही image है वो तुम पर नजल रखेगी वो तुम्हारा social networking के profile को analyze करेगी क्या तुम्हे कोई फरक पड़ता है उसके नाराजवने से अगर तुम इस last test में पास हो गये तो वो तुम्हारी गल्वन बन जाए है